चेक करेंगे। ये माशाल्लाह देखें ज़बरदस्त तरीके से बेक हो चुके हैं हमारे केक। इनको अब हम ये बाहर निकाल लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेफ ज़ैन, आप देख रहे हैं cooking with zain. तो आज हम बनाने जा रहे हैं lava cake. ये हम बहुत कम जो है चीज़ें इस्तेमाल करके बनाएंगे और ये हम बगैर ओवन के बनाएंगे, बगैर बीटर के बनाएंगे। ये बहुत इजी तरीके से हम बनाएंगे। तो ये देखें, अब आते हैं हम रेसिपी की तरफ। ये हमने ये ये पचास ग्राम है चॉकलेट। आप डेयरी मिल्क ले लें, कोई भी चॉकलेट ले लें या चॉकलेट स्लैब ले लें। ये पचास ग्राम हमने चॉकलेट स्लैब ले ली, ये देखें। और ये ये पचास ग्राम हमारा घी है। आप मक्खन ले सकती हैं, घी ले सकती हैं, देसी घी ले सकते हैं या कोई भी आप ऑयल भी ले सकते हैं। तो ये पचास ग्राम हम घी इसमें शामिल करेंगे। अब हम इसको एक मिनट के लिए ओवन में लगा के इन दोनों चीज़ों को मेल्ट कर लेंगे। ये हम इसको ओवन में रखेंगे एक मिनट के लिए, सिर्फ इसको चला देंगे। ये देखें, ये हमने एक पतीला ले लिया है, इसमें हमने थोड़ा सा नमक डाल लिया है ताकि हमारा पतीला ना जले। वैसे आप अगर ना नमक डालना चाहें तो आप फिर भी नहीं भी डाल सकते। तो अब हम इसमें, ये मेरे पास स्टीम वाली जाली है, ये मैं इसके अंदर रखूँगा। आप इसके अंदर ओवन वाली जाली भी रख सकते हैं या कोई और भी जो आपके पास हो मैसर वो रख सकते हैं। अब हम फ्लेम को ऑन कर देंगे ताकि ये प्री हीट हो जाए। ये हमने फ्लेम को ऑन कर दिया है और इसको हम ढक देंगे। ये ये देखें, ये हम इसको चॉकलेट और हमारा जो घी है इसको मिक्स कर लेंगे। ये हमने ये देखें विक्स से या किसी भी चीज़ से आप मिक्स कर सकते हैं। ये इसको हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ये देखें एक अंडे की जर्दी है, ये हमने एक जर्दी निकाल ली, ये अब इसमें हम शामिल करेंगे। और ये हमने एक अंडा लिया है, ये हम इसमें शामिल करेंगे। अब हम इसमें ये चेक करें, ये पच्चीस ग्राम हमारे पास फ्लोर है मैदा, ये तकरीबन भर के ढाई चम्मच हुए हैं, ये हम इसमें शामिल करेंगे। और ये पच्चीस ग्राम हमारे पास है शुगर, ये भी तकरीबन भर के ढाई चम्मच हुए हैं, पीसी हुई शुगर है, ये हम इसमें शामिल कर लेंगे। ये अब हम इसमें दो तीन ड्रॉप वनीला एसेंस के शामिल कर लेंगे और इसको हम मिक्स कर लेंगे, ये इस तरीके से।
ये इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जो हमारी चीनी है और ये जो है, ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। ये हमने दो कप ले लिए हैं, आप कोई भी घर से कप ले लें, ये इनको कुछ नहीं होगा बेक करते हुए। ये हमने हल्का सा इनमें घी ग्रीस कर लिया है। अब हम इसमें चॉकलेट पाउडर या ये कोको पाउडर है, इसमें हम वो इस तरह डालेंगे और ये इस तरीके से इनको ग्रीस कर लेंगे। ये ग्रीस हो चुके हैं। ये इस तरीके से हम इसको बाहर निकाल लेंगे। आप अगर आपके पास चॉकलेट पाउडर ना हो तो आप इसमें पिसी हुई चीनी भी डाल के इनको ग्रीस कर सकते हैं। ये इस तरीके से ये हमारे दोनों कप ये देख रेडी हो चुके हैं। और ये ये हमारा ये जो है लावा का जो टेक्सचर है वो भी रेडी हो चुका है। अब हम इसको सर इस तरीके से दो कप में डालेंगे। ये देखें इस तरीके से ये इन पे आप हिसाब कर लें, इसमें सौ डेढ़ सौ रुपये से ज़्यादा, सौ सवा सौ रुपये से ज़्यादा बिल्कुल भी लागत नहीं आई। तो ये आम मार्केट से जो है ये तकरीबन चार सौ रुपये का होटल से मिलता है एक कप। तो ये दो कप हमारे तकरीबन सौ सवा सौ में रेडी हो रहे हैं। बस आपने जो रेसिपी है उसको मुकम्मल फॉलो करना है ताकि आपका जो कप है, कप केक है बिल्कुल सेम बने। मैं ये मुकम्मल रेसिपी जो है डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूंगा, आप वहां से भी देख सकते हैं। ये देखें ये हमारे कप रेडी हो चुके हैं। अब इनको हम, ये हमने जो ये पतीला हमारा प्री हीट हो चुका था, इसमें हम रख देंगे। ये आप ओवन में भी बेक कर सकते हैं। आपने ओवन में दो सौ हीट होनी चाहिए आपकी। अगर आपने ओवन में बेक करना है तो आपकी हीट दो सौ होनी चाहिए और दस मिनट के लिए करेंगे। ये पतीला है हमारा, इसमें हम फुल तेज हीट पे हम फुल तेज चूल्हा चला देंगे और इसको हम सिर्फ दस मिनट के लिए रखेंगे। ये दस से बारह मिनट हो चुके हैं। ये हम अब चेक करेंगे। ये माशाल्लाह देखें ज़बरदस्त तरीके से बेक हो चुके हैं हमारे केक। इनको अब हम ये बाहर निकाल लेंगे।
ये देखें, ये इन्होंने किनारे छोड़ दिए हैं तो ये ज़बरदस्त तरीके से बेक हो चुके हैं। ये हम इस तरह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये देखें माशाल्लाह ये हमारा कप केक बाहर आ चुका है। ये इसी तरीके से हम दूसरा निकालेंगे। ये थोड़ा सा ये देखिए तंग कर रहा है, ये इसको हम ये इस तरीके से किनारों पे थोड़ी थोड़ी छुरी फेर लेंगे। ये हमारा सही से ग्रीस नहीं हुआ, इस वजह से ये इसने थोड़ा सा तंग किया है। ये देखें, ये भी हमारा कप केक बाहर आ चुका है। और इसके ऊपर हम, आप इसके ऊपर शुगर भी डाल सकते हैं। इसके ऊपर हम थोड़ा सा ये कंडेंस मिल्क ऐड करेंगे।
अगर आपके पास कंडेंस मिल्क ना हो तो आप वैसे भी इसको बना सकते हैं, ये फिर भी बहुत ज़्यादा मज़े के बनेंगे।
ये अब हम इसको कट करेंगे और ये देखें, ये ज़बरदस्त हमारा लावा बाहर आ चुका है। ये मैं अब आपको टेस्ट करके बताऊंगा ये किस तरह का बना है माशाल्लाह। ये देखें, ये ज़बरदस्त तरीके से सॉफ्ट बिल्कुल बेक हो चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये यकीन करें मुंह में घुल रहा है, बहुत ज़्यादा मज़ेदार है। ये ज़बरदस्त हमारा lava cake रेडी हो चुका है। आपने इस बात का ख्याल रखना है कि आपका जो पतीला है वो पहले प्री हीट हो और ये दस मिनट में बेक हो जाएगा। फुल आपने तेज चूल्हे पे इसको बेक करना है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने कोई सवाल पूछना हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।
इस तरह की कमर्शियल रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। तो, तो इस तरह की कमर्शियल रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।